तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Anam Logic में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप किस तरीके से घर बैठे ही अपने pan card के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, मैं इसमें आपको दो तरीका बताऊंगा। इफ़ अगर आपका pan card पहले से आधार कार्ड के साथ में अगर लिंक होता है, मतलब आधार कार्ड में आपका नंबर लिंक होता है तो किस तरीके से करते हो, और अगर आपका आधार कार्ड में फ़ोन नंबर लिंक नहीं है तो आपको किस तरीके से अप्लाई करना है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और Anam Logic को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छे देखना और लास्ट तक देखना। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको कुछ इस तरीके का फॉर्म ओपन करने मिलेगा और ये फॉर्म जो NSDL की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आप जैसे लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको देखिए apply online के ऊपर क्लिक करना है, फिर एप्लीकेशन टाइप में न्यू pan card के ऊपर 49 फॉर्म, उसके बाद आपको इंडिविजुअल और यहाँ पे श्री श्रीमती कुमारी में से कोई एक आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको last name, first name, middle name यहाँ पे आपको डालना है। यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैप्चा जो दिया हुआ है, ठीक है, एग्जैक्टली जैसा अगर कैपिटल हो तो कैपिटल, स्मॉल हो तो स्मॉल, ये डाल के आपको सबमिट के ऊपर क्या करना है, क्लिक कर देना है। और जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको एक टोकन नंबर जनरेट हो जाएगा, यहाँ पे देखिए, और इस टोकन नंबर को आपको कहीं पे कॉपी करके रख लेना है ताकि आपको ये अपना जो स्टेटस है, एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो चेक करने में आपको आसानी होगी। उसके बाद सिंपल सा यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, continue with PAN authentication form के ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा लोडिंग लेगा और यहाँ पे आपको देखिए ये जो फॉर्म है ये सारा के सारा आपको फिलअप करने को कहा जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपको तीन चीज़ आपसे यहाँ से पूछी जा रही है। दोस्तों ये देखिए यहाँ पे तीन चीज़ें आपको सबमिट डिजिटली थ्रू KYC या submit scan images through e sign और तीसरा है फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली। तो अगर आपका आधार कार्ड से अगर आपका फ़ोन नंबर लिंक है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा submit scan images through e sign के ऊपर। और थर्ड में अगर आपका आधार कार्ड से आपका फ़ोन नंबर लिंक नहीं है तो आपको फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली के ऊपर क्लिक करना है। तो मेरा तो आधार कार्ड से लिंक है तो मैं यहाँ पे सिंपल सा क्लिक कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि आधार कार्ड के जो लास्ट के 4 डिजिट का जो नंबर है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आधार पे जैसा नाम है वही नाम सेम यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे टाइटल में श्री श्रीमती, यहाँ पे आपको जो भी आपका नाम है, आपका जो pan card पे जो नाम आएगा वो, आपकी डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको पेरेंट्स में आपका डिटेल डाल देने हैं, आपके पप्पा का नाम या मम्मी का नाम भी आप डाल सकते हैं। देखिए आपको क्या करना है, आपके फादर का नाम, फादर के फर्स्ट नेम और उनके फादर का नाम यानी उनके फादर के फादर का नाम यानी आपके दादा का नाम यहाँ पे डाल के आपको क्या करना है, अच्छे से नेक्स्ट कर देना है। और जैसे आप नेक्स्ट करते हो तो उसके बाद कुछ इस तरीके का फॉर्म आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे अगर आप सैलरी पर्सन हो तो सैलरी पे क्लिक कीजिए, अगर इनकम आपका बिजनेस है तो बिजनेस, तो यहाँ पे आपको बिजनेस भी डालना पड़ेगा। अगर कोई इनकम नहीं है तो यहाँ पे आपको रेसिडेंस और ऑफिस, यानी कि मैं तो रेसिडेंस के ऊपर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आपको रेसिडेंशियल और एड्रेस वगैरह भी यहाँ पे क्या करना है कि फिल कर देना है। तो यहाँ पे देखिए आपको रेसिडेंशियल एड्रेस भी डाल देना है, फिलअप कर देना है आपका फ्लैट। अगर आपकी ऑफिस है तो ऑफिस का भी एड्रेस आप डाल सकते हो, ये कोई कंपलसरी नहीं है, अगर डालना हो तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे आप अपने जो कंट्री का कोड है वो सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। जैसा कि मेरी कंट्री का कोड इंडिया है तो इंडिया में सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे आपको यूनियन यहाँ पे टाइप कर लेना है, इंडिया मैंने टाइप कर दिया। तो यहाँ पे देखिए आपका फ़ोन नंबर खुद ब खुद आ जाएगा। यहाँ पे भी आपको क्या करना है कि कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है आपकी इंडिया करके, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इंडिया भी मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, ये कंपलसरी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंट्री कोड भी आपने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस खुद ब खुद आ जाएगा, ठीक है। पे देखिए आपको कुछ अभी छेड़ना नहीं है, यहाँ पे सिंपल सा आपको नेक्स्ट कर देना है। लेकिन उससे पहले आप चेक कर लेना है कि आपका एड्रेस और ये सारी चीज़ बराबर है कि नहीं है, ठीक है। अब मैं फिलअप करके क्या करूँगा, सिंपल से क्या करूँगा, नेक्स्ट कर दूँ। दोस्तों एक बार आप अच्छी तरह चेक करके उसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए आपको AO type, AO number, इसमें लोगों को बहुत सारी कंफ्यूजन होती है। तो यहाँ पे अगर आपको AO type, AO number आपको पता नहीं तो आप सिंपल सा अपने एरिया डाल के वहाँ पे AO type डाल के आप दे कर भी सकते हो गूगल, नहीं तो यहाँ पे आप अपना सिलेक्ट कर लीजिए, अपना जो स्टेट है वो सिलेक्ट कर लीजिए और आपकी जो सिटी है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपकी जो सिटी है वो सिलेक्ट कर लीजिए। उससे पहले आपको यहाँ पे आपका रेसिडेंट डालना, इंडियन सिटीजन डालना है, ठीक है। उसके बाद ही ये दोनों सिलेक्ट हो गए, ठीक है। सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पे खुद ब खुद आप जैसे सबमिट करोगे ना, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे ना, तो यहाँ पे खुद ब खुद AO type और AO number खुद ब खुद आ जाएंगे। और आपको तो पता है अगर जहाँ पे स्टार होता है, ठीक है, तो वो आपको भरना कंपलसरी होता है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप सिलेक्ट करते हो तो यहाँ इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि आपके तहसील का नाम, इफ आपके तहसील का नाम ABCDEFL से शुरू होता है तो आपको क्या सेकंड सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आपका तहसील का नाम इससे नहीं होता है, उसके अलग होता है, तो आपको पहला वाला सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही आप सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर दे तो यहाँ पे आपका टोटली आ जाता है AO number और AO type number और AO type number, ठीक है। ये दोनों आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी आपका प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी आपको देना है, प्रूफ ऑफ एड्रेस आपको देना है, ठीक है। और यहाँ पे हिम सेल्फ हर सेल्फ के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्लेस डाल देना है और यहाँ पे आपको फोटो डालना है और फोटो की साइज आप सेंटीमीटर में लेना है, वो भी 3.5 × 2.5। उसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर डालना है, वो भी 2 × 4.5 सेंटीमीटर में लेना है। और वो किस तरीके से लेना है मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि आपको फोटो और अपनी सिग्नेचर किस तरीके से सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट में मैंने फोटो भी डाल दिया और यहाँ पे मैं सिंपल सा क्या करूँगा, मेरा जो सिग्नेचर है यहाँ पे ठीक है, वो भी यहाँ पे सिंपल सा डाल दूंगा। और डॉक्यूमेंट को किस तरीके से आपको साइज़ कम करना है वो भी मैं लास्ट में वीडियो में बता दूंगा। तो यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे जो PDF file है इसको भी आपको क्या करना है, PDF file को भी आपको बड़ी अच्छी तरह 300 KB से कम होना चाहिए, ये बात का ध्यान में रखना है, ठीक है। और उसको किस तरीके से कंप्रेस करते हैं वो भी मैंने वीडियो के लास्ट में बता दिया। तो यहाँ पे मैंने अपनी सिग्नेचर डाल दिया है, यहाँ पे देखिए से अपलोड कर दूंगा तो यहाँ पे सिग्नेचर भी आ जाएगा। यहाँ पे लोगों को, बहुत सारे लोगों को बहुत सारी कन्फ्यूज़न क्रिएट होती है कि भाई हमारा फोटो नहीं आ रहा है, हमारी सिग्नेचर नहीं आ रही है, ठीक है, हमारा डॉक्यूमेंट नहीं आ रहा है। तो लास्ट में देख लेना कि मैंने किस तरीके से उसे एकदम कंप्रेस किया और उसकी साइज़ मैंने प्रॉपर तरीके से की है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया, PDF भी कर दिया है, मेरा साइन भी डाल दिया और यहाँ पे फोटो भी मैंने डाल दिया है। अब मैं क्या करूँगा, सिंपल सा नेक्स्ट किया, प्रॉपर तरीके से मैंने सब डाल दिया और अच्छी तरह मैंने चेक भी कर लिया। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सबमिट कर दूंगा। और जैसे ही मैं सबमिट करता हूँ तो देखिए ये हमको कहाँ पे लेके जाता है। यहाँ पे ये देखिए, ये सबमिट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक पेज ओपन। तो दोस्तों जैसे ही आप सबमिट करते हो तो यहाँ पे आपको एक पेज खुल के आएगा। यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको अपना जो आधार कार्ड है उसका स्टार्टिंग के 8 डिजिट नंबर आपको डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अच्छी तरह चेक कर लेना है पूरा कि आपका नाम, आपका सिग्नेचर, आपका जो pan card में जो नाम है, ये सारी अच्छी तरह आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे देखिए आपका फ़ोटो भी आ जाएगा और यहाँ पे आपका, यहाँ पे देखिए आपका एड्रेस आ गया है। यहाँ पे आपका ऑफिस एड्रेस है तो ऑफिस एड्रेस आपने डाला है तो वो आ जाएगा, ठीक है। पिन कोड आ गया है, यहाँ पे आपका फ़ोटो, आपका साइन, ये सारी चीज़ें अगर आपकी प्रॉपर है, सारी चीज़ें अगर इफ़ आपकी प्रॉपर है तो यहाँ पे प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर दीजिए। और जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देते हो तो यह ये डायरेक्ट हमें पेमेंट के ऑप्शन के ऊपर लेके चला जाएगा। तो यहाँ से आप अपने पेटीएम, वीज़ा कार्ड से भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे आपको चार्ज लगेगा सिर्फ 106 रुपये। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हो 106 रुपये अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और जो भी है। यहाँ पे देखिए मैंने पेमेंट कर दिया है। और यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे रिफ्रेश वगैरह कुछ मत कीजिए। और यहाँ पे जो मेरा ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल हो गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट अगर देते हो तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लेगा, उसके बाद ये खुद ब खुद अपना पेमेंट जो है वो सक्सेसफुली यहाँ पे बता देगा। तो आपको ना रिफ्रेश करना ना कुछ भी करना नहीं है, थोड़ा एक सेकंड के लिए रुक जाना है। रुकने के बाद दोस्तों देखिए कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे देखिए इंटरफेस यहाँ पे देखिए दिखाई देगा और ट्रांजेक्शन आपका सक्सेसफुली दिखाई देगा। तो दोस्तों जैसे ही आपका जो पेमेंट है सक्सेसफुली हो जाता है आपका ट्रांजैक्शन, तो इसके बाद आपको क्या करना है कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स है उसको आपको पोस्ट के जरिए आपको एक एड्रेस पे भेजना है, जो कि pan card के जो ऑफिशियल एड्रेस है जो कि पुणे में है, उसका एड्रेस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस पर आपको क्या करना है कि बाय पोस्ट आपको कर देना है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है, ठीक है। इसके बाद 10 से 15 दिन के बाद आपका जो आधार कार्ड पर जो एड्रेस है उसके ऊपर आपका जो pan card है वो इशू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना। और दोस्तों अभी मैं आपको बताता हूं कि आपके जो फोटोज़ और साइन है और डॉक्यूमेंट है किस तरीके से रिसाइज करने के हैं। गूगल क्रोम में चला जाना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद यहाँ पे ऊपर आपको क्या करना है, सर्च करना है .com। यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ imageresizer.com करके, ठीक है। ये जैसे ही आप सर्च करते हो तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। ये बहुत ही ज़्यादा ट्रस्टेबल वेबसाइट है दोस्तों। यहाँ पे देखिए आपकी इमेज बहुत ही अच्छी तरह रिसाइज होगी। यहाँ पे देखिए आपको सिलेक्ट करना है अपने इमेजेस वगैरह को, और यहाँ पे मैं आपको एक इमेज सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे ब्राउज़र में चला जाऊँगा। ब्राउज़र में चले जाने के बाद यहाँ पे मैं जब pan card बना रहा था, ठीक है, जब मुझसे कहा गया था कि आपकी जो साइज़ है, आपकी जो फोटो की साइज़ है वो 3.5 इंटू 2.5 होना चाहिए, यानी कि उसकी हाइट 3.5 सेंटीमीटर इंटू 2.5 सेंटीमीटर होना चाहिए। और मैं कंफ्यूज हो गया था, ठीक है, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था। तो मैं यहाँ पे इस वेबसाइट पे आया और इस वेबसाइट पे मुझे उसका सॉल्यूशन मिल गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए उसकी विड्थ मांगा था 2.5 और हाइट मांगा था 3.5। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं क्या करूँगा, इसकी जो विड्थ है वो 2.5 डाला, ठीक है। तो 2.5 डालता हो तो ये चेंजेस नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये पिक्सल में है, इस वजह से ये चेंजेस नहीं हो रहा है। तो हमको क्या करना है, ये पिक्सल से हमको हटा के सेंटीमीटर करना है। आप इस वेबसाइट में आप परसेंटेज में भी कर सकते हो, इंच में भी कर सकते हो, सेंटीमीटर में भी कर सकते हो और mm में भी कर सकते हो। अब मुझे ज़रूरत है सेंटीमीटर में, यानी कि pan card में मुझे सेंटीमीटर में मांगा है। तो मैं सिंपल सा क्या करूँगा, सेंटीमीटर के ऊपर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सिंपल सा 3.5 कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ तो यहाँ पे भी चेंज हो रहा है। तो ये दोनों अब मेरे को अलग अलग चाहिए। विथ मेरे को 2.5 चाहिए तो और हाइट उसकी 3.5 चाहिए। यहाँ पे देखिए 2.5 चाहिए, ठीक है, और हाइट मुझे चेंज करना है 3.5, लेकिन यहाँ पे देखिए दोनों सेम सेम हो रहा है। तो दोस्तों इसको अगर आपको सेटिंग करना है अपने हिसाब से, ये जो बीच में टाले का जो निशान है इसको आपको अनलॉक कर देना है। तो इसकी हाइट आप 3.5 रखिए और विथ मुझे चाहिए 2.5 करके, ठीक है। यहाँ पे देखिए 2.5 मैंने डाल दिया है। तो मुझे क्या है मेरा इमेज, और यहाँ पे डीबी मांग रहा था 200 डीबी मांग रहा था, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा 300 डीबी होएगा तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं क्या करूँगा, यहाँ पे 200 डीबी तो नहीं दिया है, यहाँ पे 150 डीबी दिया हुआ है, तो 150 डीबी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पे केबी ऑप्शनल, यहाँ पे JPEG जो फाइल है, यहाँ पे मोस्ट ऑफ आप JPEG और PNG यहाँ पे दो ऑप्शन दिया हुआ है। तो ज़्यादातर आप जो pan card या कोई भी वेबसाइट के अगर गवर्नमेंट की वेबसाइट में जाते हैं तो ज़्यादातर JPEG file ही मांगता है। सिंपल से आपको क्या करना है, इधर से रिसाइज इमेज now कर देना है, ठीक है। जैसे आप रिसाइज इमेज now करते हो तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे देखिए आपको बता देगा कि पहले आपकी जो फाइल थी वो 477 KB में थी, जो कि pan card में एक्सेप्ट करती भी नहीं थी, ठीक है। दूसरा अभी आपकी न्यू साइज है 6.33 KB, ठीक है, और इसका पिक्सल है 148 इंटू 2 इंटू 207 करके, और इस तरीके की इमेज आपकी आएगी, ठीक है। यहाँ से इमेज कॉपी करके यहाँ से ये डाउनलोड इमेजेस लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए ये इमेज मेरी डाउनलोड हो गई है। इस तरीके से मैंने क्या किया है कि अपनी इमेज को रिसाइज कर दिया है। तो दोस्तों ये आप PDF में भी यहाँ से कन्वर्ट, अपने जो इमेज है उसको आप PDF में से भी कन्वर्ट कर सकते हो और PNG file में भी कन्वर्ट कर सकते हो। और दूसरी एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको कोई भी चीज़ आपके PDF को कंप्रेस करना है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पे आपको चला जाना है गूगल पे। गूगल पे जाने के तो दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपल सा कंप्रेस PDF करके यहाँ पे गूगल पे सर्च कर लेना है, कंप्रेस PDF करके। तो सिंपल सा जैसे हम इसे सर्च करेंगे, यहाँ पे I love PDF करके सेकंड ऑप्शन जो आता है इसके ऊपर सेलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करते हैं जैसे ही आपका PDF file आपको यहाँ पे पूछता है तो यहाँ पे आप फाइल सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट है वो सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद जैसे कि पहला फाइल मेरा PDF ही है 147 KB का, ये देखते हैं हम कितना कंप्रेस होता है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे कंप्रेस PDF लिखा हुआ है, इसके ऊपर हम क्या करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे। अब ये PDF क्या है, कंप्रेस होने के लिए तैयार हो गया है, ठीक है। तो ये देखिए ये यहाँ पे क्या हो रहा है कि 4% इसका क्या हो गया, सेव हो गया है। तो ये पूरी तरीके से कंप्रेस हो गया और ये 143.55 KB से लेकर 138.85 KB तक ये हो गया है। तो आप चाहे तो इसे डाउनलोड भी कर सकते हो। तो मैं सिंपल से यहाँ से क्या करूँगा, डाउनलोड कर लूँगा। तो सिंपल से ये डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके मैं इसे डाउनलोड कर लूँगा। तो ये PDF open हो गया है। ओपन होने के बाद ये 3 डॉट का जो बटन दिख रहा है इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा। तो दोस्तों 3 डॉट के बटन के ऊपर जैसे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आता है। तो मैं सिंपल से क्या करूँगा, इसे डाउनलोड कर लूँगा। तो यहाँ पे ये मेरा क्या है, डाउनलोड हो गया है। अब आप बड़े आराम से कोई भी ऑफिशियल जो भी गवर्नमेंट की वेबसाइट होती है उनकी वेबसाइट पे जाके आप आराम से क्या कर सकते हो, अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर सकते हो। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो मेरे चैनल Anam Logic को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।